हेलो दोस्तों, मैं मनीष आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। यहां पर आपके लिए आज मैं एक स्पेशल ड्राइंग लेके आया हूं। ये प्रैक्टिस सेट्स मैं आपके लिए कंटिन्यू इसलिए लाता रहता हूं ताकि आपकी प्रैक्टिस रहे, ज्यादा से ज्यादा आप सीख सकें। अब बहुत सारे लोग ऐसे कहेंगे कि बहुत दिनों से वीडियो नहीं आ रही थी। देखिए वीडियोस आएंगी, मैं कुछ और प्रोजेक्ट्स जो हमारे हैं आपके लिए जो बेटर प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए मैं काम करता रहता हूँ। cnc vmc के लिए काम चल रहा है, जल्दी उनके कोर्सेज आपके लिए आएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में आप क्या-क्या सीखने वाले हैं, स्पेशल इसमें क्या होने वाला है, टाइप ऑफ लाइंस के बारे में आपको बता दूंगा, ठीक है। और जो हिडन लाइन है उसके बारे में आपको पता चलेगा कि किस तरह से हिडन लाइन शो की जाती है, हिडन लाइंस को कैसे देखते हैं। ये नॉर्मल लग रही होगी आपको ड्राइंग देखने में, लेकिन जब आप देखेंगे ना तो आपको कंफ्यूजन जरूर हो जाएगा कि यार ये वाली हिडन लाइन किसकी है, ये किसकी है। मैं सारी एक एक जो लाइंस है वो आपकी क्लियर कर दूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको, यहाँ पे इसका हमको थ्री डी मॉडल दे रखा है, ये देख सकते हैं आप, ये हमारा थ्री डी मॉडल है, ठीक है। आइसोमेट्रिक व्यू भी इसको बोल देते हैं। तो यहां से हमको हेल्प मिलेगी ये ड्राइंग को समझने में, ओके। इसमें क्या क्या दे रखा है, यहाँ पे देखिए, ये जो देख रहे हैं ना आप, ये, ये वाला एरिया टेपर में है, ये वाला एरिया टेपर में है, और ये अंदर की साइड भी टेपर में, इस तरह से टेपर है, ठीक है। यहाँ पे ये होल है, ये होल है, इधर ये देखिए आर पार ये स्लॉट बना हुआ है, ठीक है। क्लियर है इतना? ओके, इसको मैं इरेज कर देता हूं, ठीक है। यहां से मैं इसमें कलर दूसरा ले लेता हूं ताकि आप लोगों को प्रॉपर दिख जाए। सबसे पहले जो लाइंस हैं उन लाइंस के बारे में आपको बता देता हूं। ये देखिए, यहां से देख रहे हो आप, ये वाली जो लाइन है, इन लाइन को हम बोलते हैं डायमेंशन लाइन। कौन सी लाइन? डायमेंशन लाइन, जिसके इस तरह के एरो होते हैं ना, वो वाली लाइन जो होती है डायमेंशन लाइन होती है। डायमेंशन लाइन क्यों बोलते हैं भाई? ये डायमेंशन को शो करती है। अब इन डायमेंशन लाइन को यहां से देखिए, ये डायमेंशन लाइन किसकी डायमेंशन बता रहे हैं, यहां से लेके और यहां तक की डायमेंशन के लिए बोल रहे हैं कि ये 200 है भाई। कहां से कहां तक की, यहां से और यहां तक की 200 है, ठीक है। और इसको कौन बता रहा है, यहां से ये देखिए, ये लाइन ये जो एक्सटेंड करके बता रहे हैं कि भाई ये वाली बाउंड्री, तो ये एक्सटेंड हो रही है, तो इन लाइनों को बोलते हैं एक्सटेंशन लाइन। कौन सी लाइन बोलते हैं? एक्सटेंशन लाइन, ठीक है। डायमेंशन लाइन होगी, एक्सटेंशन लाइन होगी, ठीक है। और आप यहां पे देखेंगे ये जो लाइन होती है इस तरह की लाइन, एक ये देखिए ये वाली जो लाइन है, इस लाइन को बोलते हैं लीडर लाइन, ठीक है दोस्तों। ये हो गई आपकी लीडर लाइन। यहां पे आप देख रहे हैं ये थिक मोटी लाइन है, आउटर लाइन है, इसको विजिबल लाइन बोलते हैं, ठीक है। ये क्लियरली हमको दिखाई देती है, ये विजिबल लाइन है, ठीक है। यहां से आप देखेंगे ये वाली जो लाइन है डैश डैश करके ये वाली, इस लाइन को हम बोलते हैं हिडन लाइन, कौन सी लाइन है ये? हिडन लाइन, ठीक है। तो आपको पता चल गया कौन कौन सी कौन सी डायमेंशन लाइन है, एक्सटेंशन लाइन है, हिडन लाइन है और कौन कौन सी लीडर लाइन है, जो भी है, सारी लाइनों का आपको क्लियर हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं। अब ये तो हो गया आपका लाइन से इंट्रोडक्शन कि भाई ये ये लाइन है, ठीक। अब यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे देखेंगे ये हमको दे रखा है टू आर टेन, यहाँ दे रखा है टू आर टेन, टू मतलब दो जगह पे, ठीक है। क्या है, आर का मतलब होता है रेडियस, रेडियस हिंदी में जिसको बोलते हैं त्रिज्या। जो बिल्कुल नए हैं उनके लिए बता भी देता हूं, एक सर्किल होता है, वृत्त होता है, जिसकी पूरी बाउंड्री यहाँ पेरीफेरी के यहाँ से लेके और यहाँ तक जो डिस्टेंस होती है, ये तो हो गया इसका डायमीटर, इसका व्यास हो गया, ठीक है, इसको तो व्यास बोलते हैं, और इसके सेंटर से लेके और यहाँ तक की जो डिस्टेंस है इसको रेडियस बोलते हैं, ठीक है। डायमीटर का हाफ होती है, डायमीटर का आधा होती है, क्या है, रेडियस, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पे देखिए ये रेडियस बन रही है, यहाँ पे ये रेडियस, ये कौन सी रेडियस है, ये वाली रेडियस है, ओके। ये वाली रेडियस कितनी जगह पे, एक यहाँ पे भी है, एक यहाँ पे भी है, तो इसके लिए क्या बोल दिया इसने, यहीं पे बोल दिया कि भाई दो जगह पे है, दोनों जगह पे ही, यहाँ पे और यहाँ पे आर टेन की है। और यहाँ पे आप देखेंगे ये इसके लिए बोल रहा है अंदर, ये नीचे वाली यहाँ पे ये भी बोल रहा है, इस साइड भी और इस साइड भी है, यहाँ पे दिखाई दे रही है ये, ये, ये दोनों जगह जो रेडियस है वो आर टेन की रेडियस है, ठीक है। ये हमको यहाँ पे बोल रहा है। इतना क्लियर है आपको? ओके, आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास इसके तीन व्यू दे रखे हैं भाई, तीन व्यू है। एंगल ऑफ प्रोजेक्शन को समझने के लिए आपको इसकी जरूरत पड़ेगी, आपको पता चल जाएगा एंगल ऑफ प्रोजेक्शन क्या होता है, उसके बारे में बताऊंगा, इसमें कौन सा यूज हो रहा है। तो हमारे पास इसके तीन व्यू दिए हुए हैं। ये वाला व्यू देखेंगे आप, ये वाला जो व्यू है इस साइड व्यू है, ये वाला व्यू है, ये वाला व्यू आपका टॉप व्यू है, और ये वाला व्यू आप देखेंगे, ये जो व्यू है ये फ्रंट व्यू है, ठीक है दोस्तों। Front view, side view, top view, तीनों व्यू हमारे पास है। अब एंगल ऑफ प्रोजेक्शन आपको बिना सिंबल के भी पता चल जाएगा ये कौन से एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में ये ड्राइंग बनी हुई है। ये आपको एंड में बताता हूं, इससे पहले इसकी जो जो डायमेंशन है उनको एक्सप्लेन कर देता हूं, कौन कौन सी डायमेंशन किस तरह से हमको दी हुई है, ठीक है।
चलो, सबसे पहले बात करूँ मैं इसकी टॉप व्यू की। देखिए, ये फ्रंट व्यू है, टॉप व्यू की। जब हम इसको ऊपर से देखेंगे, यहाँ से अगर मैं देख रहा हूँ इसको, ठीक है, यहाँ से मैं देख रहा हूँ टॉप व्यू में, तो किस तरह का दिखाई देगा हमको। देखिए, ये विजिबल लाइन ये क्लियर दिखाई देगा, ये वाला होल यहाँ पे, उसका हमको यहाँ पे दे रखी है डिटेल, क्या दे रखा है, डाया 50। अब ये जो फाई का सिंबल है ना भाई, ये वाला सिंबल, इसको बोलते हैं फाई। क्या बोलते हैं? फाई, ठीक है। और फाई किसको शो करता है? डायमीटर को। जैसा कि मैंने अभी बताया आपको कि डायमीटर के बारे में बताया कि व्यास क्या होता है, तो डायमीटर को शो करने के लिए फाई का यूज करते हैं। ये कितने का दे रखा है, ये वाला जो होल देख रहे हैं आप अंदर, ये वाला होल कितने का दे रखा है हमको, 50 का। और यहाँ पे देखिए ये जो बन रहा है ना, ये ये हमको दे रखा है आर फोर्टी फाइव। कितने का? आर फोर्टी फाइव। ये देख रहे हो आप, ये आर फोर्टी फाइव का है, ठीक है। डायमीटर की बात करें तो इसका डबल हो जाएगा, 90 का डाया हो जाएगा। तो आर फोर्टी फाइव की ये रेडियस है, 50 का ये डायमीटर है। अब हमको यहाँ पे दे रखा है ये 160, यहाँ से लेके यहाँ तक की, यहाँ से लेके आप देख रहे हो, यहाँ से, यहाँ से लेके और यहाँ तक की जो ये वाली डिस्टेंस है ना, ये हमको दे रखी है 160, ठीक है। और ये वाली एक साइड से 20 है, यार इधर से ये 20 है, और 20 20 कितना हो गया 40, 160 में आप 40 जोड़ दो तो कितना हो जाएगा 200, जो कि हमको यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। ये 20 20 कैसे पता चला, इसमें से लेस कर दीजिए पता चल जाएगा, यहाँ दे भी रखा है दूसरे व्यू में, क्लियर है। और हमको इसमें क्या दे रखा है भाई, ये रेडियस के बारे में बता दिया मैंने आपको। यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये वाली, ये वाली डिस्टेंस भी हमको 200 दे रखी है, ठीक है। और इसकी पोजीशन दे रखी है हमको, ये वाली बाउंड्री से यहाँ से, यहाँ से नीचे वाली जो बाउंड्री है यहाँ से, और इसकी जो ये वाली स्टार्टिंग पोजीशन आप देखेंगे ये वाले, तो इसकी जो डिस्टेंस है वो है 80। कितनी है दोस्तों? 80 है, ठीक है। चलो टॉप व्यू में जो जो डायमेंशन दे रखी थी वो हो गई क्लियर। आगे बढ़े, आगे हम देखते हैं फ्रंट व्यू। फ्रंट व्यू से पहले इसकी जो हिडन लाइंस है ना उनको देखते हैं। हिडन लाइन क्या होती है भाई? हिडन लाइन वो लाइंस होती हैं जो, जो फीचर हमको उस व्यू में नहीं दिखाई दे रहा, दूसरे व्यू में दिखाई देगा, जो किसी और फीचर के पीछे छिपा हुआ ना उसको हिडन लाइन से शो कर देते हैं। दो तरीके हैं छिपे हुए फीचर को देखने के, या तो आप हिडन लाइन से दिखाओ या फिर उस पार्ट का सेक्शन करके दिखाओ, ठीक है। तो अभी मैं बताता हूं ये वाली हिडन लाइन कौन सी है। देखिए जब मैं इस पार्ट को यहां से देखूंगा ऊपर से, तो ये देखिए ये टेपर में है, ये जो ये लाइन मेरे को क्लियर दिखाई देगी विजिबल, तो ये लाइन मेरे को क्लियर दिख रही है, ये ये वाली लाइन है, ठीक है। और एक ये पीछे की, अब ये टेपर में कुछ इस तरह से है, तो एक तो ये ये वाली लाइन, ये वाली लाइन मेरे को दिखाई देगी, एक ये वाली लाइन। तो इसका ये दोनों के बीच की ये डिस्टेंस रहेगी तो ये इस तरह से, ये पीछे वाली, ये नीचे वाली लाइन है और ये इधर वाली लाइन है, क्योंकि ये ऐसे टेपर में है, ऊपर से देखूँगा तो मेरे को दो लाइन ही तो दिखाई देगी। तो ये इस तरह से ये दोनों विजिबल हो गई, ये तो मेरे को दिख गई। बात करूँगा अंदर के, अंदर भी ये टेपर में है। अब ये अंदर वाला ये हिस्सा तो दिखाई नहीं देगा ना, नहीं दिखाई देगा तो इसको हिडन लाइन से शो कर दिया। ये देखिए इस लाइन के जस्ट जैसे ये लाइन है इसके जस्ट पास में ये वाली लाइन, ठीक है, और एक फिर इसके और आगे ये टेपर देखेंगे यहाँ अंदर नीचे की तरफ, ये भी टेपर में है ना, तो ये दूसरी वाली हिडन लाइन यहाँ पे हमको दे रखी है। क्लियर आपको? ठीक है। और इसके बाद में आगे चलते हैं, आगे हमको और क्या क्या दे रखा है, यहाँ पे देखिए ये हिडन लाइन से दे रखी है। ये वाली हिडन लाइन किसकी है? जब मैं इसको यहाँ ऊपर से देखूँगा, ये लाइन तो मेरे को क्लियर दिखेगी, ये विजिबल लाइन मेरी ये रही, ये विजिबल लाइन है। इसके नीचे यहाँ पे देखिए ये नहीं दिखेगी नीचे वाले हिस्से, वो हमको हिडन लाइन से शो कर दिया। यहाँ पे देखिए ये वाला हिस्सा नहीं दिखेगा, ये हमको हिडन लाइन से शो कर दिया। सेम यहाँ दोनों तरफ है। क्लियर है? ये हिडन लाइंस किस तरह से दिखाई जाते हैं। अब जो हिस्सा हमको दिखाई नहीं दे रहा उसको हिडन लाइन से शो कर देते हैं। और यहाँ पे क्यों दिखाते हैं? ताकि कंफर्म हो जाएगी यहाँ पे पीछे की तरफ नीचे की तरफ किस तरह का फीचर है, वो थोड़ा सा समझ में आए, इसलिए हिडन लाइंस का यूज करते हैं। क्लियर है? ये वाला व्यू आपका हो गया पूरा। मैं बिल्कुल बेसिक से समझा रहा हूँ भाई, जो जिनको बहुत कम ड्राइंग समझ में आती है उनके लिए भी, ठीक है। यहाँ पे आ जाइए इस व्यू में डायमेंशंस की अगर मैं बात करूँ तो आपकी यहाँ से लेके यहाँ से और इसकी ये वाली डायमेंशन दे रखी है हमको 80, यहाँ से और यहाँ तक की जो ऐसे डिस्टेंस है 80 है, और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस 90 और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस 30। आपको समझ आ गया होगा इमेज से ही, ये इस साइड का व्यू है भाई, साइड व्यू है, ठीक है। और हमको क्या दे रखा है, बॉटम से लेके यहाँ तक की जो ये थिकनेस है ये 20 है, इधर ये वाली ये 20 है, ये वाली, और ये भी आपकी 20 है, ये हमको सब दे रखा है। और ऐसे भी ये 20 है, 20 बाई 20 का स्क्वायर है, ठीक है, क्लियर है। और बात करें यहाँ पे हिडन लाइंस की, कौन कौन सी हिडन लाइन हमको दे रखी है, देखिए यहाँ से देखिए, यहाँ पे हमको दे रखा है ये वाला। अब एक तो होल की हिडन लाइन है, यहाँ पे देखिए ये हमको होल दे रखा है, ये होल दिखाई दे रहा है। जब हम इस साइड से देखेंगे तो ये होल है, ये आपको दिखाई नहीं देगा ना।
यहाँ से देख रहे हैं, ये वाला जो होल है, हम इधर से देखेंगे तो हमको दिखाई नहीं देगा। अब इस होल की ये वाली बाउंड्री दिखेगी, ये वाली बाउंड्री दिखेगी। साइड वाली जो बाउंड्रीज हैं, वो बाउंड्रीज जो हमको दिखाई देंगी, पूरा होल थोड़ी नहीं दिखाई देगा। तो उन बाउंड्री को क्या किया है, हिडन लाइन से शो कर दिया। ये तो यहाँ पे देखिए, इस होल की ये वाली बाउंड्री, ठीक है, ये डॉटेड शो कर दिया। और ये होल की इधर की एक मैक्सिमम बाउंड्री, इधर की ये रेडियस वाली बाउंड्री, देखिए बाउंड्री हो गई, ठीक है। उसके बाद में एक होल के अंदर की बाउंड्री, होल के अंदर की बाउंड्री, और एक फिर ये पीछे ये जो रेडियस बन रही है ना, ये वाली, ये वाली, एक इसकी बाउंड्री, एक ये है, ठीक है। तो ये ये जो है इनके इस तरह से इसमें कंफ्यूजन क्रिएट होता है यार, ये इतनी सारी हिडन लाइंस कहाँ से आ गई, जबकि ये सारे फीचर हमको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। ओके, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे एक और दिखाई दे रही है नीचे में, नीचे में हमको ये वाली दिखाई देगी, रेडियस वाली, यहाँ वाली। क्लियर आपको? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये स्लोप दे रखा है, ये सारा का सारा इस व्यू में क्लियर है। यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे हमको दे रखा है इसकी हाइट, एक इस साइड का व्यू है, इसको इधर से देखेंगे ना, इस साइड का व्यू है, ठीक है। ये हमारा फ्रंट व्यू था, इस साइड से देखा था तब ये फ्रंट व्यू था, ठीक है। अब ये इसको साइड से देख रहे हैं तो ये इसका इस साइड का व्यू है, ठीक है। और ये राइट साइड का व्यू है, राइट में ही बन रहा है, ये टॉप व्यू टॉप में ही बन रहा है। एंगल ऑफ प्रोजेक्शन का आपको पता चल जाएगा। अभी आपको बता देता हूँ यहाँ पे क्या दे रखा है, ये दे रखा है हमको इसकी हाइट टोटल कितनी है, हंड्रेड की इसकी हाइट दे रखी है। क्लियर है। अब इधर से देखेंगे तो कौन कौन सी लाइन हमको हाइड करके दिखा रखा है वो आपको बता देता हूँ, कौन कौन सा फीचर आपको दिखेगा। हिडन लाइंस का थोड़ा क्लियर हो जाएगा ना तो आपको पता चलने लग जाएगा कि किस तरह से हमें फीचर दिखाया जाता है। देखिए हमें क्या क्या दिख रहा है, ये थ्री डी मॉडल को देख लीजिए, ये लाइन और आपकी ये जो एक्सटर्नल लाइन है ये हो गई, ठीक है। और आपकी ये वाली लाइन और ये वाली लाइन जो बीस बीस वाली है ये हो गई। क्लियर है? ओके। अब यहाँ पे देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा ये वाली, ये वाली तो आपकी ये सामने की ये जो आपको दिखाई देगी वो वाली लाइन होगी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अंदर भी यहाँ पे एक हिडन लाइन दिखाई देगी, एक तो ये वाली लाइन बन रही है, ये रेडियस वाली, ये तो आपको दिखाई देगी जो कि थिक लाइन से दिखा दी आउटर बाउंड्री, ये ये तो आर पैंतालीस वाला है और जो अंदर वाला है वो दिखाई नहीं देगा, तो ये यहाँ पे हिडन लाइन से हमको दिखा रखा है, ठीक है। पचास का डायमीटर, ये डायमीटर कितना है पचास, हिडन लाइन से हमको दिखा रखा है, ठीक है।
और ये हिडन लाइन हमको दिखा रखी है यहाँ पे, ये किस लिए दिखा रखी है? जब यहाँ से देखेंगे हम तो ये तो हमको दिखाई दे रहा है, लेकिन ये पीछे वाला नहीं दिख रहा ना, यहाँ ये नीचे वाला, इसके नीचे जस्ट जस्ट नीचे वाला, तो ये हमको यहाँ दिखा रखा है हिडन लाइन से। ये देखिए यहाँ पे हिडन लाइन, सेम नीचे यहाँ पे जो ये होल है उसकी बाउंड्री हमको ये दिखा रखी है हिडन लाइन से, ठीक है। तो ये ये हिडन लाइन हमको दिखा रखी है, क्लियर है। और ये वाली जो लाइन है ना, इस लाइन को हम बोलते हैं भाई सेंटर लाइन। कौन सी लाइन है? सेंटर लाइन, ओके। अब बात करूं एंगल ऑफ प्रोजेक्शन की, किस एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में हमको दे रखा। देखिए ये इसका फ्रंट व्यू है, जब इसको हम इसको देख के पता चल रहा है, जब इसके ऊपर हमको ये दे रखा है, एक व्यू दे रखा है, ये हमारा मेन व्यू हो गया, इसी के रेस्पेक्ट में ये व्यू दे रखा है, तो इसका टॉप व्यू इसके टॉप में बन रहा है, टॉप व्यू टॉप में बन रहा है, और इसका ये देखिए साइड का view right side view right में बन रहा है, ठीक है। अगर इसको इधर से देखेंगे तो हमको ये ऐसा दिखाई देगा ना, ये राइट साइड का व्यू राइट में बन गया, ऊपर से देखिए टॉप का व्यू टॉप में बन रहा है। ऐसा किसमें होता है कि टॉप का व्यू टॉप में बने और राइट साइड व्यू राइट में बने, ऐसा किस एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में होता है? देखिए आपको बताता हूं, हमारे दो चार एंगल ऑफ प्रोजेक्शन होते हैं। ऊपर जो फर्स्ट एंगल दो दो यूज करते हैं, फर्स्ट और थर्ड। फर्स्ट में क्या होता है, यहाँ पे आपका जॉब हुआ, ये आपका ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे आप खड़े हैं। अगर इधर से देखते हैं तो आपका ऑब्जेक्ट बीच में होता है, प्रोजेक्शन बनता है पीछे। जबकि थर्ड एंगल प्रोजेक्शन में क्या होता है, यहाँ पे आप होंगे, यहाँ देखेंगे प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन बीच में आ गया, यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। तो क्या होता है यहाँ पे देखिए, अगर आप यहाँ पे खड़े हो जाइए, यहाँ पे इस पार्ट के यहाँ पे हो जाइए, यहाँ से आप देखेंगे नीचे की तरफ तो क्या हो रहा है, आपका ये प्रोजेक्शन बन रहा है टॉप वाला, ये तो हो गया आपका प्रोजेक्शन, और यहाँ पे है आपका जॉब, ठीक है। अब प्रोजेक्शन बीच में आ रहा है, जॉब आपका नीचे है। यहाँ पे देखिए प्रोजेक्शन बीच में आ रहा है, यहाँ पे प्रोजेक्शन बीच में आएगा, जॉब नीचे। तो कौन सा एंगल ऑफ प्रोजेक्शन हुआ, ये हो गया थर्ड। जब एंगल ऑफ प्रोजेक्शन, जो आपका प्रोजेक्शन है वो बीच में आता है और जॉब रहता है पीछे, तो थर्ड एंगल प्रोजेक्शन होता है, और इसका अपोजिट अगर होता है तो फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन होगा। कुल मिला के बात यह है भाई, अगर ये वाला व्यू यहाँ की बजाय यहाँ पे होता, ठीक है, और ये इधर की बजाय इधर होता, तो ये हो जाता first angle projection. Top view bottom में बनता, राइट साइड व्यू लेफ्ट में बनता, उसमें उल्टा हो जाता है। बस इतना सा अंतर है, बाकी कोई भी डायमेंशन में किसी भी चीज में कोई भी अंतर नहीं होगा। अगर एंगल ऑफ प्रोजेक्शन में अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप हमारे वीडियो देख सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में बना रखा है। आप वहां पे जाएंगे, क्लिक कीजिए, बहुत अच्छा वीडियो है, उसको देखेंगे तो आपको पता चलेगा। अगर आप ड्राइंग जल्दी सीखना चाहते हैं तो आप हमारा कोर्स भी ले सकते हैं, मैंने पूरा कोर्स बना रखा है, आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप ऐप डाउनलोड नहीं कर करना चाहते, वेबसाइट पे जाके भी इसको चेक कर सकते हैं। आप जो वेब है उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा। व्हाट्सएप ग्रुप में आप जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप चाहें वैसे आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। आपकी जो भी क्यूरीज होंगी उनका आंसर मैं जरूर दूंगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.